नमस्कार दोस्तों, अगेन एन इंटरेस्टिंग टॉपिक। Bhai Sahab Apki Degree क्या है? The middle class obsession with degree and qualification. आपने कहाँ पढ़ा है या आप बता रहे हो आपका कहाँ है, बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक होने वाला है। 2023 चल रहा है। मोस्ट ऑफ द डिग्रीज जो लोग लेके घूम रहे हैं, it is not worth the paper it is typed on. I am telling you this with great responsibility. एक यूनियन मिनिस्टर हैं, उनकी डिग्री पे बड़े सवाल उठे थे, बड़ा हल्ला मचा था, क्योंकि वो थॉट प्रोसेस है, तू क्या ये मिनिस्ट्री वाली बनी हुई है। जितने भी I S U P S C toppers हैं ना, वो इन सब मिनिस्टरों के नीचे ही काम करते हैं। इनकी डिग्री का कोई मीनिंग नहीं है। डिग्री इज फॉर समबडी जिसने नौकरी करनी है। और आज के दिन नौकरी भी जो लग रही है उनमें भी डिग्री नहीं पूछ रहे, देख रहे हैं इंसान और उस हिसाब से इसकी क्षमता क्या है और उस हिसाब से उसका काम लग रहा है। आपके जो ओयो के ये हैं, इनके पास बड़ी डिग्री है, ये सारे के सारे I am वाले, I T वाले इन्हीं के लिए काम कर रहे हैं। डिग्री तो जाके आदमी लाता है, क्योंकि अब फिर बोलेंगे नहीं degree is very important. Reason ये क्योंकि आपने बहुत टाइम और पैसा कर दिया। बिकॉज होता है क्या, जो डिग्री के बिना भी काम चला रहा है, भाई अगर आपको किसी का पेट खोलना है एज ए डॉक्टर तो डिग्री चाहिए। आपको जाके किसी को वकील को कोर्ट में केस लड़ना है, डिग्री चाहिए। आपको किसी के रिटर्न्स भरने हैं ऑफिशियली ठप्पा चाहिए तो चार्टर्ड अकाउंटेंट की चाहिए। पर बहुत चीज़ों के लिए कोई ज़रूरत नहीं है। एंड ये लोग रियलाइज़ नहीं कर रहे अपना टाइम वेस्ट करने में, एक के बाद एक के बाद एक के बाद डिग्रियों के पीछे भाग रहे हैं। मास्टर्स ये वाली, फिर ये कर ली, बीएड कर ली, बीएड के बाद एमएड कर ली, ये कर ली, वो कर ली। जितने आपके ये फिजिक्स वाला जी हैं, इनने बीएड कर रखी है क्या? यूनिकॉर्न वाले टीचर हैं ये, अमन भैया, अमन दत्तरवाल, उनने कौन सी बीएड एमएड कर रखी है? ये बेसिक चीज़ है, टीचर के लिए डिग्री चाहिए, क्यों चाहिए, क्यों इसलिए चाहिए? ये देखो 23 साल 24 साल वाले टी शर्ट पहन के और माइक वगैरह लगा के और ये वाले ऐसी कैमरे जैसे मैं बात कर रहा हूँ, ऐसे कितने पैसे कमा रहे हैं? क्यों पूछ रहे हो आप ये, क्यों टाइम वेस्ट कर रहे हो? डिग्री उसको चाहिए। देखो सिस्टम क्या है, सिस्टम ये है कि जो पूरे सिस्टम में किसी को कुछ देना है उसका टाइम नहीं है सबको इंटरव्यू करने का, तो एक सिस्टम बनाया जाता है कि ये एक परीक्षा है, इस परीक्षा को देने के लिए आपको एक डिग्री चाहिए, तभी आप इस परीक्षा में आएंगे। तो पहले यहाँ फिल्टर किया डिग्री, फिर इस परीक्षा में आए, इस परीक्षा को आपने पास किया, जैसे प्रीलिम्स किया किसी ने, फिर मेंस, फिर इंटरव्यू, फिर आप उसके बाद हम छांटते रहेंगे और उसके बाद हम आपको इंटरव्यू देंगे। जैसे कि कंपनीज में होता है ना, round one, round two, round three, इस तरह करके चीज़ें होती हैं, round one, round two, round three, ठीक है। तो ये, ये वाली चीज़ें आपकी प्ले आउट होती हैं, राउंड वन, राउंड टू क्यों होती हैं? क्योंकि वो आपको फिल्टर करते जा रहे हैं, फिल्टर करते जा रहे हैं, ठीक है, to get this thing, because time नहीं है कि आप अच्छे हो या नहीं हो। लेकिन अगर आप अपने आप को अच्छा प्रूव कर देते हो, फिर काहे की डिग्री पूछेगा? रामदेव जी से जाके कोई योगा की डिग्री पूछेगा? आप मुझे बताओ।
सदगुरु जी इनर, इनर इंजीनियरिंग करते हैं, उनने इंजीनियरिंग की कौन सी degree करी है? इनर इंजीनियरिंग है। This has to be understood, this has to be understood by everybody कि do not run after degree culture if you can prove yourself by your intelligence, by some presence, by social media, by your work, by your projects. आज के दिन ये जो गिग कल्चर चल रहा है, इसके अंदर आपको वो दिखाया जाता है, प्रोजेक्ट्स मैंने ये करें, इस इसका ये किया, ऐसे मैं आपके पेन पॉइंट सॉल्व कर सकता हूँ और ये ये मैं कर सकता हूँ, that's all. अब ये तूने degree कौन सी ली है ये बटन दबाने की? अब लोग बच्चे थंबनेल बनाते हैं ना, इसमें भी खर्चा पानी है, पाँच सौ छः सौ आठ सौ रुपये लग जाते हैं। ये जो एडिटिंग वेडिटिंग वीडियो है, तो कोई आदमी पूछेगा तूने ये कहाँ से सीखा है, बोलेगा ये ले करके दिखा, अच्छा लग रहा है ले ले पैसे, अच्छा लग रहा है ले ले पैसे। बहुत काम हो चुके हैं, यही समझा रहा हूं मैं यूथ को। डिग्रियां डिग्रियां डिग्रियां, वो, वो तो पैसे कमा रहे हैं डिग्रियां करके, प्रैक्टिकल चीजें आप करके देखो, उसमें पैसा है। Degree is now no longer worth, अगर the degree is not having that I I T I M और that M B B S और that AIIMS, that that वो बड़ा सा कोई ठप्पा नहीं है ना जो इस लीग के हैं, और इस लीग के जो भी हैं वो पाँच दस परसेंट ही हैं, नब्बे परसेंट is all कचड़ा, that education is all कचड़ा। दैट तीन चार पाँच सात आठ साल टाइम वेस्ट है। पाँच साल के बाद भी आपको अगर यही थंबनेल बनाने थे तो सत्रह साल में भी बन जाते हैं। कैनवस पे चले जाओ, दो चार इस तरह के जो हैं और उन पे जाके पिक्सार्ट और ये वगैरह उन पे बना लो, उसके लिए degree की क्या ज़रूरत है? नहीं मेरे को एनिमेशन का कोर्स, हाँ अरे एनिमेशन थोड़ा करवा रहे हैं, आप खुद सीख लो, यूट्यूब पे फ्री ज्ञान पड़ा है सीख लो, कहीं छोटा मोटा कोर्स कर लो। नोबडी is interested कि करा कहाँ से। अगर आप अपने सूट बेच रही है एक लेडी, लेट से रोहिणी प्रीतमपुरा में या शालीमार बाग में, उसको जाके पूछेंगे तूने national institute of fashion designing से किया है? अरे भैया बुटीक है उसका, उसके टेलर मास्टर हैं, उसको थोड़ी अपनी वो है, वो बनाती है और जिसको उसके मोहल्ले में पसंद आता है उसका बढ़िया काम चल रहा है। आप ये जो रेडी पे खाना खाते हो, इनका होटल मैनेजमेंट के कुक की degree देखते हो, खा लेते हो, कहीं होटल में जाते हो तो पूछते हो ये कुक की degree क्या है। इतने काम हो रहे हैं बिना degree के, यही तो मैं बता रहा हूँ। ये जो गाड़ी मारुति के जो ठेले वो चलते हैं ना, मैं गुड़गांव में देखता हूँ अठारह गाड़ियाँ जिसमें स्टैक होती है, वो आपने देखी है? एक वो ट्रेलर होता है जो अठारह लंबा सा, तीन गाड़ियाँ ऐसे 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 करके होती हैं, दो ऐसे करके, कितना लंबा। उसका जो ड्राइवर है, तूने degree कहाँ से ली, पता है उसकी तनख्वाह कितनी है? जाके चेक करना। क्रेन ऑपरेटर, ये जो इतनी बड़ी बड़ी क्रेन और कंस्ट्रक्शन हो रही होती है ना, मैं क्रेनों में गया हूँ इतनी हाइट पे चेक करने, उसका जो अंदर से वो है ना, वो एफ सिक्सटीन के कॉकपिट की तरह लगता है, छोटा सा जॉयस्टिक करके ऐसे ऐसे लगता है जहाज जूझ में बैठे गए, है क्रेन ही।
उस क्रेन ऑपरेटर की तनख्वाह करोगे चक्षु खुल जाएँगे, लाखों के अंदर है, क्योंकि वो काम इतना टेक्निकल है कि उसको सामान ऐसे पकड़ना है यहाँ पे, वो सामान या ब्लॉक ही पचास लाख का है, उसको उठा के यहाँ एडजस्ट करना है। ये तो आपको सिखा ही नहीं रहा कोई स्कूल कॉलेज सिखा रहा है, उसने कहाँ से ली सीखी? शिप्स में जो सामान उतरता है वहाँ पे इतना टेक्निकल, अगेन वहाँ पे क्रेन ऑपरेटर की बात कर रहा हूँ। इस तरह की मैं चीज़ें लेके आता रहूँगा, करियर्स के बारे में आप लोगों को ज्ञान देता रहूँगा। मेरा एक info subscribers webinar info group है, तो मैं ये चीज़ें बताऊंगा आपको, करना क्या है नहीं करना वो आप पिकअप कर लेना, पर पता तो होना चाहिए। लगे हुए चालीस हज़ार रुपये की नौकरी के चक्कर में degree लेके, degree है मैं मैं एम बी ए ही degree, ढाई लाख तीन लाख चार लाख एम बी ए निकलते हैं, इतनी ज़रूरत है, इतने मैनेजर करोगे, इतना बिजनेस चल रहा है इंडिया में, इतने मैनेजरों की ज़रूरत है। आप बताओ, फ़ोन उठा के फ़ोन कॉल करते हो क्या एम बी ए हो मैं? अरे तुम कॉल ऑपरेटर हो, तीस हज़ार रुपये चालीस हज़ार रुपये की नौकरी, तुम अपने आप को एम बी ए, अब जो हम अब हमारे जैसे रिक्रूट कर रहे हैं, हम तो लाट साहब हैं, काम तीस हज़ार का है, हमारी तरफ से आई I T I am का आ जाए इसके चक्कर में, हमें तो और अच्छा है, तो एम बी ए आ रहा है तो चल भाई तू कुछ तो पढ़ा लिखा होगा। Not that M B A is required for that, any twelfth pass is also okay, any twelfth pass is also okay for that job, but भाई एम बी ए करना चाह रहा है उसके लिए why not, तू भी आ जा। This is something that has to be understood by the by all of you, ठीक है। This is something which has to be understood by all of you, that do not run after degrees blindly. See where that degree is going. मैं एक हिंट देके छोड़ता हूँ, जो भी आप degree कर रहे हो या करना चाह रहे हो, वो degree उस कॉलेज से, उस यूनिवर्सिटी से आप पहले इंसान नहीं हो, किसी ने करी है, जिसने भी करी है उनका ट्रैक रिकॉर्ड देखो कर क्या रहे हैं वो। कोई तो एल्यूमिनाई टाइप सिस्टम होगा, कोई तो पुराना सिस्टम होगा, कोई रिश्तेदार होगा, कोई दोस्त होगा, कोई फ्रेंड सर्कल में होगा, कोई जान पहचान सर्कल में होगा जो वो काम कर रहा है, कोई तो होगा। तो वो अगर हैं तो उनसे पूछ लो क्या कर रहे हो, आपको अपने आप पता चल जाएगा मुझे करना है नहीं करना। क्योंकि अगर वो आदमी अनरिलेटेड काम कर रहा है तो बोलो अगर यही काम करना था तो भाई degree, ये वाली degree की क्या जरूरत थी। This is what will be the आपका यूरेका मोमेंट, that कि ये वाली जो degree आपने ली और ये काम में कोई लिंक ही नहीं है, और ये एक केस में नहीं हजारों केसेस में ऐसा हो रहा है, तो this itself is becoming meaningless. If you can have a some background of work and some this thing which you can show through social media presence or your projects or something, it is good enough for the person who is going to hire. And moreover, it's going to be gig economy. Gig economy में मेरे को आपको रखना ही नहीं, पालना ही नहीं, भाई आ ये काम है कर, पैसे ले जा, क्या सीखा कहाँ से सीखा मुझे नहीं पता, करके दिखा, अच्छा अच्छा है ठीक है, खत्म बात।
बहुत लोगों का ऐसा हो रहा है। तो I hope you will understand the message which I want to send through this thing. It doesn't mean कि पढ़ाई लिखाई छोड़ दो, it doesn't mean कि कोई degree कुछ कुछ नहीं है, बट कोरिलेट करो। आपकी लाइफ के तीन से चार साल निकलने वाले हैं, चार साल निकलने वाले हैं वहाँ पे, तो आप अपना देखो वहाँ पे यार कि ये वर्थ it है या नहीं है। जस्ट because कोई कर रहा है या कॉलेज अच्छा है, कॉलेज अच्छा से क्या हो रहा है, उससे हो क्या रहा है आगे भी तो देख लो ना, और आगे करना क्या आपने, और क्या वो काम आप अभी से स्टार्ट नहीं कर सकते, क्या आपको उसकी degree की जरूरत ही है? और अगर आपने माथे पे ग्रेजुएट लगाना है कि मेरे को शादी होगी तो मैं बारहवीं पास कहलाना अच्छा नहीं लगता, तो ओपन कॉलेज से कहीं से कर लो, कोई भी degree कर लो। ग्रेजुएट बनना थोड़ा कोई मुश्किल है इंडिया में, भाई माथे पे लगाना है, कर लो, कोई भी कर लो, किसी भी सब्जेक्ट में कर लो। क्योंकि अगर आप ही की पर्सनालिटी, आप ही की कम्युनिकेशन स्किल, आप ही की आईक्यू, आप ही की पेशेंस, आप ही की हार्डवर्क ने ही एक्चुअली आपको ले जाना है, तो उसमें degree का तो कहीं कंट्रीब्यूशन है ही नहीं ना। वो, वो तो आपकी अलग से वैसे ही एग्जिस्ट करती है। इनफैक्ट आपको ब्रेन जूस बहुत मिल जाएगा अगर आप अपनी degree में ऐसी तैसी नहीं करा रहे होगे, आपको कुछ और करने का एडवांटेज मिल जाएगा। 18 से 22 साल बाकी लोग लगे हुए हैं अपनी कुछ degree में ऐसी तैसी करने, मजे करने, आप 18 से 22 साल आपने 4 साल का अपना वर्क का एक पीछे हिस्ट्री रख ली, कुछ भी जो भी आपने काम किया, प्रोजेक्ट्स किए, काम किया, फिजिकल सोशल मीडिया पे, डिजिटल में या एक्चुअल में, आप रिकॉर्ड रख सकते हो कि मैंने ये एक अलग-अलग तरह से काम किया। जो स्मार्ट लोग हैं वो समझ रहे हैं मेरी बात। That's why subscribers 4 lakh नहीं हो रहे, धीरे धीरे बढ़ रहे हैं। पर थोड़े बहुत रिक्वेस्ट करूँगा जो पहली बार देख रहे हैं थोड़ा इसको ये करें, और अपने बच्चों को जो एल्डरली देख रहे हैं अपने बच्चों को भी भेजना शुरू करो, ठीक है, उनको भी चीज़ सम-, समझ में आएगी। और जो बच्चे देख रहे हैं प्लीज़ इस पे आप अपने माता पिता की गाइडेंस देखो। ये कंटेंट ना वो है 15 प्लस वाला टाइप कि parental guidance is also required, ताकि हो सकता है अगर बहुत यंग बच्चा मुझे समझ रहा है, सुन रहा है, तो वो शायद पूरी बात ना समझ पाए, उसको गाइडेंस की भी ज़रूरत पड़े। तो प्लीज़ गाइडेंस लो, अपने पापा मम्मी को बोलो, बोलो ये कुछ बताया है, इसको समझाओ मैं कि एग्जैक्टली क्या किया जा सकता है। अदरवाइज़ थोड़ी डिटेल्स में मैं आपको जो स-, webinar वाला ग्रुप है उसको ज्वाइन कर लो, उस पर भी मैं महीने में 1-2 बार इस तरह की चीज़ें लाता रहूँगा, आप लोगों को एक्चुअल टेंजिबल आइडियाज़ देता रहूँगा। Thank you very much.